नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम यहाँ पे बात करेंगे DRHP के बारे में और DRHP क्या होता है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है, उसकी क्या अहमियत होती है, उन सब के बारे में इस वीडियो के अंदर इन डिटेल के अंदर देखेंगे। ये वीडियो थोड़ा अलग रहने वाला है, ये न्यूज़ रिलेटेड नहीं रहने वाला, पर जिसको भी यहाँ पे DRHP रिलेटेड डाउट है वो सब हम यहाँ पे क्लियर करेंगे और DRHP के बारे में यहाँ पे हम फुल डिटेल्स के अंदर इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं कि DRHP होता क्या है। DRHP यानी कि ड्राफ्ट रेड हियरिंग प्रोस्पेक्ट, ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जो IPO लाने से पहले किसी भी कंपनी को फाइल करना पड़ता है सेबी के साथ। यहाँ पे हम देख सकते हैं it is the preliminary document filed by the company before an initial public offer. जब भी IPO उनको लाना होगा तो यानी किसी भी कंपनी को IPO लाना है तो सबसे पहले उनको DRHP बनाना पड़ता है और DRHP को उनको सेबी को फाइल करना पड़ता है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि this document provide important details about the company, potential investor, but no final pricing और number of share mention in the stage. इसके अंदर क्या होता है कि ये जो डॉक्यूमेंट होता है यहाँ पे कुछ भी फाइनल नहीं होता, यहाँ पे सिर्फ ये स्टार्टिंग में जब लाना है IPO उससे पहले खाली डॉक्यूमेंट जमा करते हैं जिसके अंदर वहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स भी नहीं होते, वहाँ पे फाइनल प्राइसिंग क्या होगी वो भी नहीं होता और बाकी कुछ financial details वहाँ पे अवेलेबल नहीं होती। ये सिर्फ एक इनिशियल डॉक्यूमेंट होता है जो सेबी को प्रोवाइड करना पड़ता है और इस सेबी का रेगुलेशन के हिसाब से भी यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ता है और यहाँ पे इन्वेस्टर को यहाँ पे कुछ चीज़ें जानने भी मिलती है जो बेसिक चीज़ें है वो चलो हम यहाँ पे आगे देखते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम देखते हैं कि importance of DRHP क्या है। importance of DRHP की अगर बात करें तो यहाँ पे transparency प्रोवाइड करता है। जब भी किसी कंपनी को IPO लाना है तो उससे पहले वो DRHP फाइल करेंगे तो वहाँ पे पोटेंशियल जो भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है वो वहाँ पे वो कंपनी प्रोवाइड करती है और उससे क्या होता है कि उससे transparency आती है कि कंपनी की क्या क्या डिटेल्स है वो इन्वेस्टर्स यहाँ पे जान सकते हैं। और जब भी ये रेगुलेटरी को फाइल करता है और ये रेगुलेटरी को फाइल करना यहाँ पे कंपलसरी है, ये IPO लाने के रूल्स में से एक रूल है जिसके अंदर DRHP फाइल करना मैंडेटरी होता है किसी भी कंपनी को। और इससे क्या होता है कि इन्वेस्टर को एक अवेयरनेस क्रिएट होती है। जैसे कि किसी कंपनी का DRHP आया तो अगर तो अगर उनको बहुत बड़ा पैसा डालना है तो वह वहाँ पे सारी डिटेल्स DRHP के जरिए भी जान सकते हैं कि यहाँ पे क्या है, उनके पोटेंशियल रिस्क रह सकते हैं, क्या उनके फाइनेंशियल है, वो सबके बारे में उनको वहाँ पे एक डिटेल्स मिल जाती है। इससे उनको आइडिया होता है कि यहाँ पे उनको इन्वेस्ट करना है कि नहीं करना, वो वहाँ पे व्यू बना पाते हैं क्योंकि उनको अच्छा खासा टाइम मिलता है। DRHP के बाद वहाँ पे अप्रूव होता है, बाद में फिर जाके RHP फाइल होता है, RHP के अंदर जाके फिर वहाँ पे सारी डिटेल्स हमें देखने मिलती है। पर जो DRHP होता है वहाँ पे सिर्फ हमें ऊपर ऊपर से सारी डिटेल्स देखने मिलती है और इससे हमें एक transparency यहाँ पे आ जाती है। तो चलिए हम जानते हैं कि DRHP के अंदर होता क्या है। अगर की कंपोनेंट ऑफ DRHP की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले जो चीज़ होती है वो बिजनेस का ओवरव्यू, कि भाई कंपनी करती क्या है, कंपनी का मार्केट पोजीशन क्या है, कंपनी के फ्यूचर प्लान्स क्या है, वो सबके बारे में वहाँ पे इन डिटेल्स के अंदर उनको DRHP के अंदर बताना पड़ता है। इसके अलावा उनके यहाँ पे financial details भी होती है, जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट उनका क्या चल रहा है, इस करंट ईयर में क्या चल रहा है, पास्ट तीन चार ईयर्स का यहाँ पे क्या प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट रहा है, उनके एसेट्स क्या है, उनके लाइबिलिटीज क्या है, उनका अभी कैश फ्लो क्या चल रहा है, उन सबके बारे में वहाँ पे इन डिटेल्स में हमको बताया जाता है कि DRHP पे उनके financial details क्या है। इसके बाद अगर हम बात करें तो वहाँ पे risk factor भी उनको लिखने पड़ते हैं कि भाई आप अगर हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करोगे तो वहाँ पे क्या पोटेंशियल रिस्क आपके रहने वाला है, तो बिजनेस से जुड़े जो भी रिस्क हो गए वो वहाँ पे उनको DRHP में फाइल करना पड़ता है, जो इन्वेस्टर को काफ़ी हेल्प करता है उनके इन्वेस्टमेंट डिसीजन को बनाने के लिए।
इसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे प्रमोटर की इन्फॉर्मेशन भी होती है कि वहाँ पे कौन सा प्रमोटर है, कौन से वहाँ पे स्टेक होल्डर है, कौन से मैनेजमेंट है, उन सब के बारे में वहाँ पे इन डिटेल्स में इन्फॉर्मेशन दी जाती है। इसके अलावा यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे कंपनी को यहाँ पे लीगल डिस्क्लोजर भी करना पड़ता है कि यहाँ पे कोई ऑनगोइंग लिटिगेशन तो नहीं चल रहा है, कंपनी के ऊपर यहाँ पे कोई लाइबिलिटीज़ तो नहीं है, कोई लीगल लाइबिलिटीज़ है या फिर कोई रेगुलेटरी एक्शन हुआ हुआ है कंपनी के ऊपर, तो वो सब के बारे में भी यहाँ पे DRHP के अंदर उनको बताना पड़ता है। इससे भी हमें काफ़ी ज़्यादा आइडिया मिलता है कि कंपनी यहाँ पे किस रीत का बिहेवियर है, यहाँ पे मैनेजमेंट किस रीत से काम कर रही है, उसका हमें आइडिया आता है। अगर यहाँ बहुत ज़्यादा यहाँ पे अगर लीगल एक्शंस हो रखे हैं कंपनी में तो वहाँ पे हमें थोड़े डाउट्स भी आते हैं। और अगर कंपनी में कोई भी लीगल एक्शन नहीं है या फिर बहुत ही कम लीगल एक्शन है, कुछ छोटे मोटे लेवल के लीगल एक्शन है, तो भी हमें आइडिया आता है कि कंपनी का पे मैनेजमेंट का इंटेंशन क्या है, वो सब के बारे में हमें यहाँ पे पता चलता है। इसके बाद में हम देख लेते हैं यहाँ पे DRHP और RHP में क्या फ़र्क है। अब कई बार लोग कंफ्यूज होता है कि DRHP और RHP ये दोनों अलग अलग क्या है। DRHP जो अभी हमने बताया कि IPO से पहले उनको एक डॉक्यूमेंट लाना पड़ता है जिसके अंदर यहाँ पे पूरी ट्रांसपेरेंसी के साथ सब कुछ financial detail, business overview, legal litigation, वो सब के बारे में बताना पड़ता है। पर DRHP के अंदर हमने बताया कि यहाँ पे फाइनल प्राइस और वहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए वो सब वहाँ पे एग्जैक्टली डिफाइन नहीं होते। पर जब भी रेड हियरिंग प्रोस्पेक्ट फाइल हो जाता है वो एक फाइनल डॉक्यूमेंट की तरह काम करता है और वो रेगुलेटरी के अप्रूवल के बाद में आता है। और इसके अंदर यहाँ पे प्राइसिंग डिसाइड होती है, शेयर डिटेल्स कितनी होती है वो सब डिसाइड होती है, और वहाँ पे दूसरी भी कोई अपडेट्स होती है वो सब के सब वहाँ पे डिसाइड होती है। क्योंकि DRHP जो होता है, DRHP के अंदर यहाँ पे एक एज अ फीडबैक के तरीके भी यहाँ पे काम करता है कि जब भी DRHP फाइल करते हैं वहाँ से उनको अगर कुछ फीडबैक मिलता है तो वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के अंदर चेंज भी कर सकते हैं और जो भी चेंज हुए वो वहाँ पे फाइनल हमको RHP के अंदर देखने मिलते हैं। तो DRHP एज अ फीडबैक भी बहुत अच्छे से काम करता है कि इन्वेस्टर वहाँ पे फीडबैक देख सकते हैं, सेबी वहाँ पे कोई फीडबैक देख सकती है, अगर वहाँ पे कोई लूप होल दिखे तो वहाँ पे भी वहाँ पे भी वो पॉइंट कर सकते हैं। तो इसके बाद में हम देख लेते हैं कि यहाँ पे use of IPO proceed in DRHP। यहाँ पे इसके साथ ही इनको ये भी बताना पड़ता है कि IPO का पैसा को कहाँ पे यूज करने वाला है, इनको किसके लिए यहाँ पे IPO लाने की जरूरत है, कौन से ये IPO के पैसों से ये कौन से काम करेंगे, उन सब के बारे में भी यहाँ पे उनको इन डिटेल्स में बताना पड़ता है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जनरली जो होता है तो ये जनरली यहाँ पे ग्रोथ एंड एक्सपेंशन के लिए होता है। कई कंपनी होती है जो फ्रेश कैपिटल लाती है, जो फ्रेश इश्यू लाती है, उसके अंदर मैनी कंपनी वहाँ पे ग्रोथ एंड एक्सपेंशन, कुछ नई ब्रांच खोलनी होती है या फिर कुछ नए उनको मशीनरीज लाने होते हैं या फिर कुछ नए उनको सुविधाएं प्रोवाइड करनी होती है, उन सब के लिए यहाँ पे IPO लाती है। और कई बार यहाँ पे डेट रिपेमेंट का भी काम होता है, यानी कि रिड्यूसिंग लाइबिलिटीज, लाइबिलिटीज को कम करने के लिए यहाँ पे IPO को लाया जाता है। और उसके अलावा जो जनरल कॉर्पोरेट पर्पस होता है उसके लिए यहाँ पे IPO लाया जाता है और ऑपरेशनल वर्क के लिए भी यहाँ पे IPO का पैसों का यूज हो सकता है। और यहाँ पे किस किस कंपनी ने DRHP फाइल किया उसके बारे में हमने यहाँ पे ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा जो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो। वहाँ पे हमने अपकमिंग IPO जो भी 2024 में आ सकते हैं जिन्होंने अपने DRHP फाइल कर दिया है उन सब के बारे में ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, उसका एक पार्ट वन बना चुके हैं, उसका पार्ट टू भी हम जल्दी लाएंगे। तो आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए thank you.